इंडिया वर्सिज न्यूजिलेंड के भीज T20 सिरीज का दूसरा मैच आज ओवेल में खेला जाना है पहला मैच बारिस की वज़े से रद कर दिया गया पर दूसरे मैच में भी यहाँ पर बारिस की संभावना है इंडिया वर्ट से न्यूजिलेंड के भी दूसरा T20 मैच बारिस की वज़े से रद हो सकता है क्योंकि सुबह से ही मौसम यहां पर कलावडी है बादल हो रहे हैं और बुना बादी भी हो रही है न्यूजिलेंड से सिधा रिपोर्ट करते हुए क्रिकेट एक्सपर्ट यहां पर बता रहे हैं कि सेकेंड मैच में भी बारिस का खतरा है उससे पहले आपने देखा होगा टीम इंडिया और टीम न्यूजिलेंड जो है यहां पर पूरी तरीके से इंजॉई कर रही है अभी तक कोई भी क्रिकेट की इमेज फोटो जह फिर वीडियो समय देखने को नहीं मिली क्योंकि पहले मैच मैं ही यहां पर बहुत ज्यादा हैवी बारिस होने की वजह से पहला मैच यहां पर नहीं हो पाया जिसकी वजह से अब इंडिया और न्यूजिलेंड के बीच जो भी इस सेकिंड टीटवंटी मैच को जीतेगा मैक्सिम उसके चैंसे हो जाएंगे कि क्यों टीटवंटी स्रीज को यहां पर जीत सकता है क्योंकि दो ही टीटवंटी मैच यहां पर बच जाएंगे इंडिया वर्टस न्यूजिलेंड के बीच खेले जाने वाले मैच का सीधा परसारण पराइम वीडियो में आप देख सकते हो बारा बज़े से मैच स्टार्ट ह होने वाला है पर यह सारा रहेगा बारिस के ऊपर के बारिस होगी की नहीं होगी और मौसम कैसा रहेगा न्यूजिलेंड दोरे के लिए सीनियर्स प्लेयर को यहां पर रैस्ट दिया गया है जबकि हार्दिक पांडिया की कैप्टेंसी में 15 सदसी यंग इंडियन टीम को न् मैच अगर होता है तो टीम इंडिया का प्रदर्शन कैसा रहेगा क्योंकि हार्दिक पांडिया के उबर का अफ़ी यहां पे दबाव रहेगा क्योंकि ज्यादा टीम इंडिया के सामने सबसे बड़ी चुनौतियां पे होगी न्यूजिलेंड जैसे पेस पिचो पे 12 बज़े मैच शुरूओगा तभी पता चलेगा क्रिकेट अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए न्यूब वीडियो के लिए